लाल बटन दबा कर हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और हाँ फ्रेंड्स सब्सक्राइब बटन के बराबर में घंटी वाला बैल वाला आइकोन दबा कर ओके दबाना बिल्कुल भी ना भूलें कुद्ब मिनार दिल्ली में स्थित है मैं आज आपको बताने वाला हूँ उसके पीछे चुड़े कुछ अद्भुत रहस्थे के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें कुद्ब मिनार 120 मिटर उंची है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी इटो की मिनार है मोहाली की फते बूर्ज के बाद भारत की दूसरी सबसे बड़ी मिनार है कुद्ब मिनार कुद्ब मिनार दिल्ली के नहरोली भाग में स्थापित है कुद्ब मिनार लाल पत्थर और से बनी हुई है कुतुब मिनार 72.5 मिटर उची है और इसका व्यास 14.32 मिटर का है मिनार के अंदर गोल सीड़ियां है कुलू चाहि तक 389 सीड़िया है 379 सीड़िया सन 1200 में दिल्ली के संस्थापक कुतुब बुद्दीन ने कुतुब मिनार का निर्मान शुरू किया 1220 में पॉंटे ने कुतुब मिनार में तीन और मंजल शामिल कर दी 1369 में सबसे उंची मंजल पर बिजली कड़की और मंजल पूरी तरह से गिर गई थी फिर से उसने मंजल बनाना शुरू कर दिया था 1505 में एक भूकम की वज़े से कुतुब मिनार को काफी नुकसान हुआ था कश्टी को बाद में सिकंदर लोधी ने ठीक करा दिया था बाद में एक अगस्त 1903 में फिर से भूकम पाया था इस शती को ब्रिटेन इंडियन आर्मी के मेजर रोबर्ट स्मित ने 1928 में इसको ठीक कराया उन्होंने कुतुब मिनार के उपरी भाग में एक घुम्मट भी बनवाया लेकिन बाद में पाकिस्तान के गवर्णर जनरल लॉर्ड होर्डिंग के कहने पर इस घुम्मट को हटा दिया गया कुतुब मिनार में एयान तुमिस की नए दिखाई देने वाली कब्र एक रहस्य है जो 1235 में बनी थी दोस्तों आप भी कुतुब मिनार की छे मंजिल तक ही जा सकते हैं आज भी सबसे उपरी मंजिल तक नहीं जाने दिया जाता है फ्रेंड्स हमारी इस वीडियो को जादा से जादा लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ वट्सप, फेस्बुक और ट्वीटर पर जादा से जादा शेयर करें धन्यवाद फ्रेंड्स हमारे चैनल अक्षच एंडेटेन्मेंट को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कीमती सुझाव हम तक पहुचाएं धन्यवार